Hello guys, welcome back to the channel and welcome back to Elite Wrestling.
तो गाइज आज भी हम AEW कंपनी के बहुत ही बड़े और बहुत सारे अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। और गाइज आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि किस वजह से WWE AEW company पर काफी नाराज है और इसके पीछे की मेन वजह क्या है और AEW के फ्यूचर प्लान्स और ऐसे ही AEW से रिलेटेड कई सारे और अपडेट जानने के लिए ये वीडियो एकदम आखिर तक जरूर देखना। और ऐसे ही AEW से रिलेटेड हर एक न्यूज, रूमर और अपडेट और AEW के हर एक शो का रिव्यू पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। पर अब ज्यादा देर न लगाते हुए चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले शुरुआत करते हैं AEW के ऑल इन पेपर से, क्योंकि गाइस अब तक AEW के ऑल इन पेपर से रिलेटेड अपडेट्स आ ही रहे हैं। और जरा सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑल इन पेपर के हर एक मैच के स्टार रेटिंग की, क्योंकि गाइस आपको तो पता ही होगा कि ऑल इन पेपर एक काफी जबरदस्त पेपर रहा है और फाइनली इस पेपर के हर एक मैच की स्टार रेटिंग भी आ चुकी है। और मैं यहाँ पर आपको ये क्लियर करना चाहूंगा कि मैं यहाँ पर स्टार रेटिंग जो है वो डेव मैटजर की स्टार रेटिंग बता रहा हूँ, जिस पर आप बिलीव नहीं करते तो गाइस आपकी चॉइस है, पर मैं मैटजर की रेटिंग बिलीव करता हूँ, जबकि वो थोड़ी बायस भी क्यों ना हो। लेकिन आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि इन स्टार रेटिंग पर आपका क्या कहना है और आपके हिसाब से AEW के कौन से मैच को कितनी स्टार रेटिंग मिलनी चाहिए। और अगर यहाँ पर हम शुरुआत करें ऑल इन पेपर पर हुए सबसे पहले मैच यानी कि AEW के लंदन लैडर मैच से, तो गाइस इस मैच को मिली है 4.5 स्टार, जो मुझे लगता है कि ये मैच डिजर्व करता है क्योंकि ये मैच इतना आइकॉनिक था। इसके साथ ही मरिया मे वर्सेस टोनी स्टॉर्म इस मैच को मिली है 3.75 स्टार्स, जो फिर एक बार ये मैच डिजर्व करता है। हुक वर्सेस जेरिको इस मैच को मिली है 3 स्टार्स, जो मेरे हिसाब से ठीक ही है। लेकिन इसके बाद हुए the Acclaimed versus FTR versus Young Bucks इस मैच को मिली है 4.25 स्टार्स, जहां पर मुझे लगता है कि ये थोड़े ज्यादा है और मैं इस मैच को 4 स्टार की रेटिंग देता। इसके बाद हुए कसिनो गॉन्टलेट मैच को मिली है 4.5 स्टार्स, जो मुझे लगता है कि ये मैच डिजर्व करता है। इसके बाद एमजेएफ वर्सेस ऑस्प्रे इस मैच को मिले है पूरे 5 स्टार्स, जो भी ये मैच डिजर्व करता है। इसके बाद हुए Mercedes Moné versus Britt Baker इस मैच को मिले है 2.5 स्टार्स, जो फिर एक बार ठीक ही है। इसके बाद Jungle Boy Jack Perry versus Darby Allin इस मैच को मिले 2.75 स्टार्स, जो मुझे लगता है कि गाइस ठीक ही है। लेकिन इस सब के बाद फाइनली जो मेन इवेंट हुआ है जहां पर ब्रायन स्वर्व स्ट्रिकलैंड को फेस करते हुए दिखाई दे रहे थे, तो गाइस इस मैच ने AEW के 5 स्टार रेटिंग का स्केल ब्रेक कर दिया है और यहाँ पर इस मैच को मिले 5.25 स्टार्स, जो मुझे लगता है कि गाइस ये मैच डिजर्व करता है, क्योंकि अगर यहाँ पर मैं होता तो मैं भी इस मैच को 5 स्टार या फिर उसके ऊपर की स्टार रेटिंग देता। और यही ऑल इन 2024 पेपर के हर एक मैच की स्टार रेटिंग है, जिस पर आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। लेकिन गाइज यहाँ पर मेन कार्ड पर हुए 9 मैचेस में से 5 मैचेस की रेटिंग 4 स्टार या फिर उसके ऊपर की है, जो देखकर मैं तो ऑल इन पेपर से काफी ज्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। और मेरे हिसाब से ये पेपर एक शानदार पेपर रहा है। पर ऑल इन पेपर के हर एक मैच के स्टार रेटिंग के साथ साथ लगे हाथ हम इस पेपर के बाय रेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। और अगर आपको नहीं पता कि बाय रेट्स क्या होते हैं तो गाइज मैं आपको बताना चाहूंगा कि बाय रेट्स का मतलब कि वो पेपर कितने लोगों ने खरीद कर देखा, क्योंकि गाइज इसी का मतलब होता है पे पर व्यू, जो मॉडल यूएस और यूके के अंदर काफी चलता है। और यहीं पर AEW के इस साल के ऑल इन पे के बाय रेट्स भी सामने आ चुके हैं। और गाइज यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस साल के ऑल इन पे के बाय रेट्स लगभग लगभग एक लाख सत्तर हजार है, यानी कि लगभग लगभग एक लाख सत्तर हजार लोगों ने ऑल इन पे खरीद कर देखा है। जो देखा जाए तो गाइज AEW के लिए काफी मैसिव नंबर है। और यहाँ पर हम रफली कैलकुलेट करें तो गाइज ऑल इन पे ने अपने गेट से भी लगभग लगभग एक से लेकर दो मिलियन डॉलर्स कमाए हैं। जो देखा जाए तो गाइज AEW के ऑल इन पे को लेकर एक काफी बढ़िया स्टैट है, क्योंकि अगर हम एक लाख सत्तर हजार बायर्स को रफली कैलकुलेट करें तो गाइज ये आठ मिलियन डॉलर आते हैं और यहाँ पर गेट के अलग से एक मिलियन, तो यहाँ पर लगभग लगभग AEW के ऑल इन पे ने आठ से लेकर नौ मिलियन डॉलर्स तक कमाए हैं, जो इंडियन रुपीस के अंदर लगभग लगभग अस्सी से लेकर नब्बे करोड़ आते हैं। और गाइज AEW ने इतने पैसे अपने सिर्फ ऑल इन पे से कमाए हैं, जो देखकर मैं कह सकता हूं कि AEW के शोज काफी प्रॉफिटेबल चल रहे हैं। और गाइज आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि AEW के इतने बड़े सक्सेस पर आपका क्या कहना है। पर सच में मैं इस चीज से काफी खुश हूँ। पर लगे हाथ हम आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं ऑल इन पे से रिलेटेड एक मैच के अपडेट की, क्योंकि गाइज अगर आपने हमारे चैनल पर ऑल इन पे का रिव्यू वीडियो देखा है तो आपने देखा होगा कि हमें ऑल इन पे के अंदर Jungle Boy Jack Perry versus Darby Allin ये कॉफिन मैच देखने को मिला था, जहां पर इस मैच के अंदर हमें काफी बड़े बड़े स्पॉट्स देखने को मिले और ये मैच काफी जल्दी खत्म हुआ। लेकिन गाइज इसके पीछे की मेन वजह क्या है ये अब सामने आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि AEW को यूके के किसी लॉ की वजह से अपना ऑल इन पे का टीएनटी चैंपियनशिप टाइटल मैच काफी जल्दी खत्म करना पड़ा और इस मैच से सेवरल मिनट्स AEW ने कट कर दिए थे, जिस वजह से हमें इस मैच के अंदर काफी कम टाइम में काफी सारी चीजें होती हुई दिखाई दी और इसी वजह से ये मैच उतना जबरदस्त नहीं हुआ जितना कि फैंस ऐसे एक्सपेक्टेशन लगा रहे थे। पर फिर भी मुझे लगता है कि ऑल इन पे के अंदर हुआ Darby Allin versus Jack Perry ये मैच एक काफी शानदार मैच रहा है, जिस पर आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। लेकिन AEW को टाइम मैनेजमेंट के चलते इस मैच के सेवरल मिनट्स काटने पड़े थे। पर फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और जरा बात करते हैं AEW के Futur Plans की, क्योंकि गाइस इसी ऑल इन पे के अंदर AEW ने अपने फ्यूचर को लेकर काफी बड़ी बड़ी अनाउंसमेंट्स कर दी है, जहां पर सबसे पहली अनाउंसमेंट तो ये रही कि AEW दोबारा से 2025 के अंदर इंग्लैंड के अंदर आ रही है और यहाँ पर 2025 के अंदर इंग्लैंड के अंदर AEW का जो शो हो रहा है वो ऑल इन नहीं बल्कि AEW और न्यू जापान प्रो रेसलिंग का फॉरबिडन डोर होने वाला है, जो एक काफी बड़ी अनाउंसमेंट AEW ने ऑल इन पे चलने के दौरान की थी कि हमें 2025 के अंदर यूनाइटेड किंगडम के अंदर AEW और न्यू जापान प्रो रेसलिंग अपना combined pay per view Forbidden Door करती हुई दिखाई देने वाली है। और गाइस मुझे लगता है कि इस बार फॉरबिडन डोर पे पर को लेकर एक काफी बड़ी हाइप तैयार होगी, क्योंकि हमें फर्स्ट टाइम यूनाइटेड किंगडम के अंदर एनजेपीडब्ल्यू और AEW साथ में मिलकर फॉरबिडन डोर करते हुए दिखाई देने वाले हैं, जिस पर आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट कर बताइए। लेकिन गाइस सच में ये देखकर मैं तो काफी एक्साइटेड हो चुका हूँ और मुझे देखना है कि अब 2025 के अंदर AEW फॉरबिडन डोर पे के अंदर कौन कौन से मैचेस करवाती है। पर इसके साथ ही 2025 के लिए AEW ने एक और काफी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है और यहाँ पर AEW ने अनाउंस कर दिया है कि मैं 2025 के अंदर AEW एक और इंटरनेशनल शो करती हुई दिखाई देने वाली है, जो कि होने वाला है AEW ग्रैंड स्लैम। और गाइज यहाँ पर AEW ने अनाउंस किया है कि हमें 2025 का ग्रैंड स्लैम सरप्राइजिंगली ऑस्ट्रेलिया से देखने को मिलने वाला है, जहां पर ग्रैंड स्लैम फरवरी 15, 2025 को होगा, जो कि मेरी बर्थ डेट भी है। और ये शो सनकॉर्प स्टेडियम से होगा, जिस स्टेडियम की कैपेसिटी रफली पचास हजार से ज्यादा है। यानी कि देखकर आप समझ सकते हैं कि हमें फर्स्ट टाइम AEW ऑस्ट्रेलिया के अंदर जाकर अपना ग्रैंड स्लैम करते हुए दिखाई देने वाली है, जहां पर भी स्टेडियम की कैपेसिटी पचास हजार से ज्यादा लोगों की है। और गाइज ये देखकर तो डेफिनेटली लग रहा है कि AEW का बिजनेस काफी जल्दी बूम कर रहा है और AEW इतनी जल्दी तो खत्म नहीं होने वाली, क्योंकि AEW अब इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर घुस रही है, जो देखकर मैं तो काफी खुश हूँ। और आप भी मुझे कमेंट कर कर बताइए किस पर आपका क्या कहना है। लेकिन इसके साथ ही AEW ने अपने 2024 का रिमेनिंग शेड्यूल भी रिवील कर दिया है और हाल ही में अपने 2024 का हर एक पेपर अनाउंस करते हुए AEW ने रिवील किया कि हमें सितंबर सेवन्थ को AEW का ऑल आउट पेपर देखने को मिलने वाला है, अक्टूबर ट्वेल्थ को रेसल ड्रीम पेपर देखने को मिलने वाला है, नवंबर 23 को फुल गियर पेपर देखने को मिलने वाला है और दिसंबर 28 को वर्ल्ड्स एंड पेपर देखने को मिलने वाला है। जो AEW का बचे हुए साल के लिए स्केड्यूल है कि हमें बचे हुए साल के अंदर AEW के ये चार पेपर देखने को मिलने वाले हैं, जिस पर आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। पर अब सच में मैं आने वाले इन पेपर को देखने के लिए भी काफी एक्साइटेड हूँ और मुझे देखना है कि AEW इन पेपर के अंदर कितना कमाल करती है और Bryan Danielson as a champion कितने जबरदस्त मैचेस डिलीवर करते हैं। और यही AEW का कुछ फ्यूचर प्लान है, जिस पर आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। पर फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे सबसे बड़े अपडेट की और जरा जानते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी AEW पर इतनी गुस्सा क्यों है। तो गाइस आपको तो पता ही होगा कि जब से AEW कंपनी मार्केट के अंदर आई है, डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी काफी स्केप्टिकल है और डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी AEW पर गुस्सा तो है, पर डब्ल्यू डब्ल्यू ने कभी भी AEW का गुस्सा पब्लिकली दिखाया नहीं है। लेकिन गाइस हाल फिलहाल में फैंस की तरफ से डब्ल्यू डब्ल्यू को काफी बैकलैश मिल रहा है और गाइस इस वजह से क्योंकि AEW ने कुछ ऐसा कर दिया है जो देखकर डब्ल्यू डब्ल्यू AEW पर काफी नाराज है। और गाइस ये सब चीजें फॉर्मर AEW वर्ल्ड चैंपियन यानी कि स्वर्व स्ट्रिकलैंड को लेकर है, क्योंकि मैंने आपको हाल ही में बताया था कि स्वर्व स्ट्रिकलैंड ने AEW कंपनी के साथ एक नई डील साइन कर ली है और हमें स्वर्व आने वाले कई सालों के लिए AEW के साथ कंटिन्यू करते हुए दिखाई देने वाले हैं। और इसी रिपोर्ट पर थोड़ी फार अपडेट सामने आए हैं, जहां पर ये रिपोर्ट हमें बता रही है कि हमें शायद स्वर्व स्ट्रिकलैंड 2028 तक AEW के साथ काम करते हुए दिखाई देने वाले हैं। लेकिन यहीं पर स्वर्व स्ट्रिकलैंड की इस डील के अंदर सैलरी भी रिवील हो चुकी है। और गाइज यहाँ पर बताया जा रहा है कि स्वर्व की इस नई डील के अंदर स्वर्व स्ट्रिकलैंड को एक टॉप स्टार लेवल की सैलरी मिल रही है, जितने की AEW के अंदर Mercedes Moné, Kazuchika Okada, Jon Moxley या फिर केनी ओमेगा को मिलती है, जो कि 2.5 मिलियन डॉलर्स, जो कि सालाना लगभग लगभग 18 करोड़ रुपए होते हैं। और इस स्वर्व की एक काफी बड़ी डील है, जिसी पर बात करते हुए हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू के ऑफिशियल्स की तरफ से एक काफी वियर्ड स्टेटमेंट आया है। और यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू की इंटरनल रिपोर्ट हमें बता रही है कि डब्ल्यू डब्ल्यू AEW पर इस चीज के लिए काफी गुस्सा है कि उन्होंने स्वर्व को काफी ज्यादा पैसे पे कर दिए हैं। और यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू का मानना है कि AEW इन स्टार्स को उनके मार्केट वैल्यू से ज्यादा पे कर रही है।
और अगर डब्ल्यू यहाँ पर होती तो डब्ल्यू स्वर्व को कभी भी 2.5 मिलियन डॉलर्स की डील ऑफर नहीं करती। और AEW ऐसे ही कई सारे रेसलर्स को काफी बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स ऑफर कर रही है, जिस वजह से काफी सारे रेसलर्स काफी बड़ी बड़ी डील्स मांगेंगे और इस वजह से रेसलिंग इंडस्ट्री काफी अनबैलेंस हो जाएगी, जो डब्ल्यू की इंटरनल रिपोर्ट हमें बता रही है। और गाइस यहाँ पर देखा जाए तो डब्ल्यू ने हाल ही में केविन ओवेंस के साथ एक डील रिसाइन की थी, जहां पर ओवेंस भी डब्ल्यू के टॉप स्टार की तरह ही आते हैं। उन्हें W two point two five million dollar पे कर रही है, जो कि लगभग लगभग पंद्रह करोड़ आते हैं। लेकिन स्वर्व को 2.5 मिलियन मिल रहे हैं, जो कि 18 करोड़ है, जो डब्ल्यू की नजरों में काफी ज्यादा है। लेकिन गाइस मुझे लगता है कि स्वर्व इतने पैसे डिजर्व करते हैं और स्वर्व ने ये बात बार बार प्रूव भी कर दिखाई है। लेकिन इसी चीज को लेकर हाल फिलहाल में डब्ल्यू AEW पर काफी नाराज है कि वो अपने स्टार्स को काफी ज्यादा पैसे पे करते हैं, जिसके अंदर मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई देती। लेकिन गाइस आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि क्या आप डब्ल्यू के बात से एग्री करते हैं, क्या AEW अपने स्टार्स को काफी ridiculous amount of money पे कर रही है या फिर स्टार्स इतना डिजर्व करते हैं? पर मेरे लिए स्टार्स इतना डिजर्व करते हैं। लेकिन आप ऐसे ही AEW से रिलेटेड हर एक न्यूज, रूमर और अपडेट और AEW के हर एक शो का रिव्यू पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। पर मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के अंदर, पर तब तक stay healthy, stay happy and keep watching Elite Wrestling.
Hey, did you like that video? Click the screen for more.
And where do you think you're going? Check out our official merchandise page and to support the entire cast. And thanks so much for being the elite. The elite, the, the elite. What, Nick, you're not going to sing it all with me this time?